रूस यूकरेन जंग में दोनों ही पक्ष का जीत का दावा कर रहे हैं लेकिन अब यूकरेन ने एक ऐसा दावा किया है जिसका जवाब रूस नहीं दे पा रहा है इधर वार्ज जोन से आ रही रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि कुसर्क में इतने जादा सैनिक मारे जा चुके हैं कि अब जंग करने के लिए सैनिको की भारी कमी हो गई है जबकि दूसरी तरफ पुतिन ने अलान कर दिया है कि कुसर्क में यूकरेन का पूरा वार प्लान रूस ने चौपट कर दिया वज्याक है कि मते हैं वजन रहार वार है वहाँ कि वहाँ वहाँ क्या 923 दिन से चल रही रूस युक्रेन जंग में रूस के 6,20,000 से ज्यादा सैनिक मारे जा चुके हैं युक्रेनी सेना के इन दावों पर भले ही रूस ने चुपपी सादली हो लेकिन एक बात तो तै है कि सितंबर महीने में रूस युक्रेन जंग पिछले 4 महीने की सबसे बड़ी और खूनी जंग सावित होने जा रही है 6 अगस 2024 को अचानक रूस के कुर्सक में युक्रेनी सैनिकों के भीशन हमले शुरू हुए उसके बाद से अब तक लगबग एक महीने की जंग में कुर्सक का इलाका लाशों से लबलब भर चुका है हालात यह हो गए हैं कि एक तरफ जैलेंस की दावा कर रहा हैं कि उन्होंने रूस में घुसकर कुर्सक पर कबजा कर लिया है तो वहीं दूसरी तरफ पुतिन डंके की चोट पर कह रहा हैं कि उक्रेन को कुर्सक पर हमला करना बेहत भारी पढ़ चुका है और अब रूस, पॉक्रोसक और कुर्सक में युक्रेनी सेना को रौंधते हुए हर दिन एक से दो वर किलोमेटर इलाके पर कबजा करती जा रही है पुतिन के इन दावों के बावजूद अब युक्रेनी सेना ने ऐसा दावा किया है जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है युक्रेनी सेना पो कुर्सक में रूसी सेना पर क्या दावा कर रही है युक्रेनी रक्षामंत्राले ने दावा किया है कि सितंबर 2024 का महीना रूसी सेना पर बेहद भारी पड़ रहा है युक्रेनी सेना का दावा है कि पोक्रोस्क और कुर्सक इलाके रूसी सेनिकों की लाशों से भरते जा रहे हैं दावा किया गया है कि पोक्रोसक और पुर्सक में 7 सितंबर को हुई जंग बेहद खूनी और खौफनाक थाबित हुई इस जंग में युक्रेनी दावो के मताबिक रूस के 1390 से ज्यादा सैनिक सिर्फ 3 सितंबर को मारे गए 1390 रूसी सैनिकू का एक दिन में मारे जाना वाकई रूस के खिलाफ बड़ी जीत है वार्जोन से आई रिपोर्ट के मताबिक रूसी सैना पर युक्रेनी सैना ने तोप, टैंक, बखतर बंद और भारी हत्यारों से लेस, पैदल सैना ने बेहत पास से हमले किये हैं जिसकी वज़ा से तीन सितंबर का दिन रूसी सैना के लिए काल साबित हुआ है पुतिन को हराना ना मुम्किन है वहीं दूसरी तरफ राश्टपती पुतिन ने साफ कहा है कि कुर्सक पर हमला करना युक्रेन को बेहत भारी पड़ चुका है रूस के राश्टपती पुतिन ने पूरवी रूसी शहर वलादिवोस्तोक में कुर्स जंग पर बड़ा दावा किया है पुतिन ने दोटूक कहा है कि युक्रेन का पुर्स काक्रमन पूरी तरहां से फेल हो गया है पुतिन का साफ कहना है कि पूरवी उक्रेन के डॉन बास शेतर में रूसी सेना को रोकने की कोशिश की गई थी जो पूरी तरहां से असफल रही है पुतिन ने खुलासा करते हुए कहा कि उक्रेनी सेना हमला करके रूसी सेना को भटकाना चाहती थी रूसी सेना को प्रमुक एलापों से ख़देड़ना चाहती थी, लेकिन डॉन्बास में युक्रेणी सेना को रॉंदा जा रहा है पुदिन ने यहां तक दावा किया कि उक्रेनी सेना सिर्फ पुर्स्क में ही नहीं, बलकि पुप्रोस्क में भी बुरी तरहां से हार रही है ब्रिगादे लुट नाशनलने पलिक्स उक्रेइनी अतरज़ने 50 कंटर अटक पद्रजिलेनी वरुजोने सिल उक्रेइन कीव में मौजूद राश्ट्रपती दफ्तर के दावों के मताबिक पिछले चार महीने की जंग रूस पर बेहत भारी पड़ी है मई से सितंबर तक रूस के न सिर्फ हजारों सैनिक मरे हैं बलकि रूसी सेना का तोब खाना बखतर बन और भारी हत्यारों की भारी तबाही हुई है जहां अकेले 3 सितंबर के दिन ही 1390 रूसी सैनिक मरे हैं तो वही अब तक युकरेनी दावों के मताबिक 6,20,350 रूसी सैनिक मारे जा चुके हैं युकरेन के रक्षा मंतराले का दावा है कि 3 सितंबर को रूस के साथ टैंक, 27 बखतरबन लडाकु वहन, 30 तोब खाने प्रणाली, 43 UAV, 35 वहन और इंधन टैंक तबाह हुए हैं जबकि 923 दिन की जंग में रूस के अब तक 17,694 तोब खाने सिस्टम और 8,618 टैंकों को युकरेनी सेना ने बरबाद कर दिया है युकरेनी सेना का दावा है कि अकेले जॉलाई 2024 में रूस के 1,520 तोब खाने तबाह हुए हैं जबकि अगस्त में रूस के 1,517 टैंक तोब और बखतर बंद बरबाद किये गए हैं इधर वार्जोन से आ रहे ही रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 11 दिनों में युकरेनी सेना को भारी नुकसान उठाना पड़ा है हम आपको रूस और युकरेन के टॉप कमांडरों के जरिये दिखाने और समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे जीत के दावे करने वाला युकरेन पिछले 11 दिनों में रूस से बुरी तरह से हार रहा है रूसी सेना का दावा है कि पिछले 11 दिनों में युकरेन की कम से कम 200 यूनिट तबा हो चुकी है जबकि पिछले 11 दिनों में ही उक्रेन को जमीन और आस्मान में भारी नुक्सान हुआ है रूस का ये भी दावा है कि महज एक दिन में 800 उक्रेनी सैनिकों को रूसी सेना ने मार डाला है जबकि 6 अगस से अब तक युक्रेन के 6600 सैनिक और 70 से ज्यादा टैंक तबा हो चुके हैं युक्रेनी राष्टपती वुलादमीर जेलिंस्की के कार्याले ने दावा किया है कि पिछले 11 दिन में रूस ने उस पर 575 से ज्यादा मिसाईले दागी हैं जबकि 26 अगस्त दिन सुवार को युक्रेन के टॉप पाइलिट कर्णल एलेस्की मूनफिश जिस वक्त रूसी मिसाईलों को तबा करने के लिए F-16 फाइटर जेट से हमला कर रहे थे उस वक्त उनका F-16 जंग के मैदान में तबा हो गया जेलेंस्की इस नुकसान से सदमे में चले गए और इस घटना के चार दिन बाद उन्होंने युक्रेनी वायू सेना के कमांडर मायकोला औलेश्चुक को तुरंत बरखास कर दिया हैरानी की बात तो ये कि युक्रेन सेना के कमांडर इनचीफ जनरल अलेक्जान्डर सिरिस्की ने खुद माना है कि कुर्स्क में हमला करना युक्रेनी सेना के लिए एक जुआ था और अलेक्जान्डर सिरिस्की कही न कहीं ये हकीकत मानने के लिए मजबूर हो गए हैं कि कुर्स्क में युकरेनी सेना को आपरेशन फेल हो गया है हम आपको रूस और युकरेन के हमलों से जुड़ी कुछ और तस्वीरे दिखा रहे हैं जिससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि आखिर जंग में कौन बाजी मार रहा है ये वीडियो युकरेन के हवाई हमले का है जिसमें युकरेनी ड्रोन, रूसी सेना और हतियारों पर सीधा आत्म गाती हमला कर रहा है वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि जोड़दार धमाके और भीशन धमाकों के बाद रूसी सैनिक सरंडर करते हुए दिख रहे हैं युक्रेन के ड्रोन पुटेज में साफ देखा जा सकता है कि रूसी सैनिक हाथ उपर करके युक्रेनी सैनिकों के सामने सरंडर कर रहे हैं सरंडर करने वाले कुछ रूसी सैनिकों को जमीन पर लेटते हुए भी देखा जा सकता है यूक्रेन के जबरदस्थ हमला करने के बाद रूस ने भी यूक्रेन पर जबरदस मिसाइल हमला किया है ये वीडियो यूक्रेन का है जहां रूस के हमले के बाद भारी तबाही मची है सूपर मार्केट जलकर राख हो गई है 24 गंटे पहले भी रूसी सेना ने युकरेन के पुलतावा इलाके में बलिस्टिक मिसाइल से ऐसा भिशन हमला किया है जिसने जेलिंस्की के होश उड़ा दिये है दावा किया गया है कि रूस के इस मिसाइल हमले ने पुलतावा इलाके में दस इमारतों को पूरी तरहां से तबा कर दिया है जबकि रूस के इस हमले में 55 से ज्यादा लोग मारे जा चुके है जबकि 200 से ज्यादा घायल है जिन में से कैई की हालत बेहत कम्बीर है अब ऐसे हलात में अगर युक्रेन फिर भी रूज पर जीत के दावे कर रहा है तो वाकई में युक्रेनी सेना और जलन्सकी के दावों पर शक पैदा कर रहा है फिलाल पुतिन ने हमले बेहत तेज करने का आदेश दे दिया है